इंटरनेशनल कबड़ी खिलाडी संदीप नांगल अमिया के हत्यागान के मामले में अब एक नया मोड़ा चुका है। इंधर देहात SSP स्वनरदीर सिंग ने कहा है कि मामले में कई पहलूँ पर जात चल रही है। यादविंदर सिंग को साजश का हिस्सा बनाया था। सोत्रों के मताविक 14 मार्च को रोयल किंग्स क्लब युवेसे के मालिक शबबा थियाड़ा भारत में था। इसके बाद वो दिल्ली एरपोर्ट से कैनाड़ा चला गया। मृतक के भाई ने पुलीस को बताया था कि उक्त तीनों ने हत्या करवाई है। मामले में सबसे पहले शबबा थियाड़ा से इन्वेस्टिकेशन शुरू की गई तो मालूम चला कि हत्या के कुछ समय बाद उसने किसी और से बात की उसके बाद वो विदेश चला गया था। शिकायत करदा ने पुलीस से कहा था कि सुखमान और शबबा थियाड़ा भाई को फेडरेशन का हिस्सा बनाना चाहते थे लेकिन संदीब नांगल अमिया ने मना कर दिया था। अगरेश सिंग का कहना था कि 12 अपरेल की रात करीब आट बजे मोबाईल फोन पर सोचल मेडिया के जरिये एक फोन कॉल आई थी जिसमें कहा गया था कि कैनला से हर्मन जी सिंग सनोवर धिल्लो का दोस्त बोल रहा है कि इस वापस ले लो नहीं तो तुम्हारा भी हाल संदी इप नांगल अंबिया जैसा करेंगे फिलाल अलब देखना है मोगा इन तीनों से पोस्ताज के बाद क्या कुछ इस मामले में निकल कर सामने आता है अब अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकन का बटन दबाईए वेडियाप नियूज की खबरें सबसे पहले देखने के लिए